शाहजहांपुर एक उच्च कृषि प्रधान शहर है। ये शहर गन्ना व धान आदि की खेती के लिए मशहूर रहा है। शहर 1647 में अस्तित्व में आया। इस दौरान यहां अफगानी कबीले बुलाकर बसाए गए। ये लोग यहां अपने साथ फारसी कालीन बनाने का हुनर लेकर आए। लूम आने के बाद लूम लगाकर कालीन बनाए जाने लगे। शाहजहांपुर में कालीन की 500 बड़ी और 2500 छोटी इकाइयां थीं। वर्ष 1921 में यहां से कालीन का निर्यात होता था। 90 के दशक तक कालीन उद्योग यहां अपने चरम पर था। लेकिन आज कालीन उद्योग खत्म होने के कगार पर है। महंगे कच्चे माल और सुविधाओं में कभी व सरकारी अनिच्छा के कारण ऐसी स्थिति बनी। अफसोस कि आज जिले में गिनी चुनी इकाइयां ही रह गई हैं। कभी शाहजहांपुर के हर गली कूचे में कालीन बनाने की इकाइयां होती थीं, जिसमें पूरे परिवार को काम मिलता था। बेरोजगारी की समस्या नहीं होती थी। शाहजहांपुर की पहचान काशीनाथ ज्वेलर्स व बैंक से होती है। देश विदेश व ग्रामीण क्षेत्रों में काशीनाथ ज्वेलर्स की विशेष पहचान आज भी कायम है। शाहजहांपुर मेल रूट पर होने के कारण हमेशा से फायदे में रहा है। यही कारण है कि यहाँ बिग इंडस्ट्री व कृषि आधारित उद्योग लगाए गए। शाहजहांपुर का सबसे बड़ा उद्योग कृभको श्याम फर्टिलाइजर्स लिमिटेड है। डालमिया और रोजा चीनी मिल जैसी पेपर मिलें और चीनी मिलें भी शहर के उद्योग का एक बड़ा हिस्सा है। शहर के छावनी क्षेत्र में रक्षा मंत्रालय द्वारा संचालित आयुध वस्त्र निर्माण होता है। फैक्ट्री वर्तमान में सेना, नौसेना और वायुसेना के लिए कपड़े और कपड़ों की वस्तुओं की सिलाई करती है। जिस देश में लघु उद्योगों का तिरस्करण किया जाए वहां जीडीपी की समस्या हमेशा बनी रहेगी। पिछले वर्षों के अनुभव के आधार पर कहा जा सकता है कि भारत की कुल जीडीपी का साढ़े तीन प्रतिशत हिस्सा लघु व अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर से होता है। अतः जिस देश में अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर मजबूत होगा उस देश की अर्थव्यवस्था कभी डगमगा नहीं सकती। शहर तभी उन्नति करेंगे जब प्रचलित लघु उद्योग धंधे बरकरार रखे जाएंगे, अन्यथा बेगारी में लोगों के बीच ताना बाना टूटेगा और समस्याएं बढ़ेगी।